हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point. आज हम बातचीत करने जा रहे हैं निपुण भारत तालिका कक्षा बाल वाटिका से कक्षा एक, दो, तीन, चाहे वो गणित हो चाहे वो भाषा हो, की तालिका को कैसे भरेंगे। आज हम इसी की तरफ चल रहे हैं, इसी इसी की वीडियो बनाने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके, और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम आपको निपुण भारत की तालिका बाल वाटिका से कक्षा तीन की भाषा और गणित की दिखाना चाहेंगे किस प्रकार की है। तो यह हमारी गणित की बाल वाटिका है और यह हमारे निपुण भारत तालिका गणित कक्षा एक की है और यह हमारे nipunbharattalikaka गणित कक्षा दो की है और यह हमारे कक्षा तीन की तालिका है गणित की और ये हमारे भाषा बाल वाटिका की है और ये हमारी भाषा कक्षा एक की तालिका है और ये हमारी nipunbharattalikaka भाषा कक्षा दो की है और ये हमारी कक्षा तीन की भाषा तालिका है। तो इस प्रकार से ये एक झलक हम इसको आपको दिखा चुके हैं। अब बात करते हैं ये किस प्रकार से भरी जाएगी। तो यहाँ आप सबसे पहले तो ये हमें तालिका में प्रश्नों का अंकन एवं प्रमाणीकरण नवीन सत्र एक अप्रैल से हमें इसका प्रारंभ करना है और इसमें हिंदी एवं गणित विषयों की लर्निंग आउटकम के सापेक्ष विद्यार्थियों की प्रगति को अंकित करना होता है। और प्रथम कॉलम में दक्षता संप्राप्ति संबंधी लक्ष्य दिए गए हैं तथा दूसरे कॉलम में उससे संबंधित लर्निंग आउटकम प्रदर्शित होते हैं। ऊपर की रिक्त पंक्तियां रो एक दो तीन, जैसे मान लीजिए ये आपके ये आपकी रो हैं, यहाँ आपको बच्चों के नाम यहाँ पर लिखने होंगे।
और विद्यार्थियों के नाम लिखे जाएंगे। और यदि किसी कक्षा में इन कॉलम से मान लीजिए यहाँ पर इसमें थर्टी फोर थर्टी फाइव इसमें बच्चों के आप नाम लिख सकते हैं। अधिक नामांकन है तो आप अतिरिक्त तालिका में प्रयोग, अतिरिक्त तालिका प्रयोग में ला सकते हैं और तालिका के ठीक दाईं ओर आवश्यकता अनुसार अतिरिक्त कॉलम बनाकर चस्पा कर सकते हैं। और प्रत्येक लर्निंग आउटकम के सापेक्ष विद्यार्थियों की प्रगति को शिक्षक विभिन्न तरीकों से, जैसे कक्षा शिक्षण के दौरान अवलोकन, समूह कार्य, बोलना, लिखित कार्य या फिर कक्षा स्तरीय लिखित व मौखिक आकलन टेस्ट के माध्यम से ज्ञात करेंगे। और यहाँ शिक्षक को इस मूलभूत सिद्धांत को ध्यान में रखना है कि सतत आकलन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की एक अभिन्न अंग है। इसलिए शिक्षक को अपेक्षा की है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान उसके द्वारा सतत रूप में बच्चों की प्रगति का अवलोकन करेंगे। और जब कोई विद्यार्थी किसी लर्निंग आउटकम को प्राप्त कर लेता है या अर्थात उस लर्निंग आउटकम में दी गई दक्षता को प्राप्त कर लेता है और उसके अनुसार कार्य करता है, तो उसे लर्निंग आउटकम के सापेक्ष उस तारीख को लिखना है जिस दिन शिक्षक ने उसकी जांच की। तो मान लीजिए हमने एक अप्रैल को या पंद्रह अप्रैल को या कोई भी जिस तारीख को भी आपने वहाँ उसकी जांच की, तो यहाँ पर आप उस बच्चे की यहाँ पर आप तारीख लिख देंगे। मान लीजिए उस बच्चे ने यहाँ पर इस दक्षता को, पहली दक्षता को प्राप्त किया। ये सभी कक्षाओं के लिए मैं बता रहा हूँ, कक्षा बाल वाटिका से कक्षा तीन के लिए। तो वहाँ पर जैसे ये कॉलम है आपका, जैसे ये कॉलम है आपका, तो इसमें आप यहाँ पर तारीख लिख देंगे। तो यहाँ पर आप तारीख लिख देंगे। और यदि बच्चा उस तारीख में, जिस तारीख में मान लीजिए आपके तीस बच्चे हैं या पच्चीस हैं या बीस बच्चे हैं और एक बच्चे ने यहाँ पर दक्षता एक प्राप्त कर ली है, तो यहाँ पर उस तारीख को जिस मान लीजिए आप पंद्रह अप्रैल को यहाँ पर कर रहे हैं तो पंद्रह चार दो हज़ार बाईस यहाँ पर लिख देंगे। और यदि इसने दक्षता हासिल नहीं की है तो आप उसको कॉलम को ऐसे ही छोड़ देंगे।
और दूसरी चीज़ इसमें ये ध्यान रखना होगा कि आप उस बच्चे के कॉलम में जैसे यहाँ पर राइट या क्रॉस का साइन नहीं लगाएंगे, बल्कि उसमें आप तारीख लिख देंगे। जैसे मैंने अभी बताया कि आप जिस दिन को, जिस तारीख में भी आप जांच कर रहे हैं, आप उस तारीख को यहाँ पर अंकित कर देंगे। यह तालिका हमें किसी निश्चित तिथि तक बच्चों को वास्तविक अधिगम स्थिति को दर्शाती है। इससे एक ही दृष्टि से यह पता चलता है कि विषयवार किस लर्निंग आउटकम पर कार्य करने की आवश्यकता है और उसी अनुरूप शिक्षक अपनी शिक्षण योजना को बनाएंगे, जिससे कि विद्यार्थी वर्तमान कक्षा के पाठ्यक्रम से तारतम्य स्थापित कर सकें। और प्रधानाध्यापक द्वारा समय समय पर एवं एसआरजी या एआरपी द्वारा सपोर्टिव सुपरविजन के समय प्रेरणा तालिका, सॉरी, निपुण भारत तालिका प्रमाणीकरण किया जाएगा और इसके लिए तालिका में दर्शाई गई स्थिति के आधार पर कुछ बच्चों से बातचीत अथवा अन्य तरीकों से यह जानने का प्रयास करेंगे कि उनकी वास्तविक अधिगम स्थिति तालिका में दर्शाई गई अधिगम स्थिति के अनुरूप है अथवा नहीं। जो आपने उसमें तारीख फिलअप की है कि हाँ इसने ये बच्चे ने ये दक्षताएँ हासिल कर ली है, तो वो जांचेंगे कि हाँ ये बच्चे ने हासिल की है अथवा नहीं। इसी तरह से जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी एवं खंड शिक्षा अधिकारी भी सैंपल के आधार पर तालिका से अंकित विवरण की सत्यता की जांच करेंगे और वो ये पाएंगे कि हाँ जो आपने यहाँ पर फिलअप किया है, जो दक्षता बच्चे ने हासिल की है वो बच्चे ने हासिल की है अथवा नहीं, तो इस चीज़ को वो यहाँ पर उस चीज़ को देखेंगे। और अब बात करते हैं कि निपुण भारत तालिका को कहाँ चस्पा करना उचित होगा। तो इसके लिए आप प्रत्येक कक्षा की दीवार अर्थात ब्लैक बोर्ड, ग्रीन बोर्ड अथवा वाइट बोर्ड के बगल में पर चस्पा अथवा कार्डबोर्ड पर चस्पा किया जाए, जिससे कि दीवारों की पेंटिंग के दौरान उसे आसानी से निकाला या लगाया जा सके। और तालिका का समुचित रखरखाव सुनिश्चित किया जाए, जिससे कि किसी भी पर्यवेक्षण के बच्चों की शैक्षिक प्रगति का अवलोकन किया जा किया जा सके। कोई भी पर्यवेक्षण करने के लिए आए, कोई भी निरीक्षण करने के लिए आए, तो उसकी प्रगति का, बच्चों की शैक्षिक प्रगति का अवलोकन वो कर सकें।
और निपुण भारत मिशन की प्रभावी क्रियान क्रियान्वयन एवं लक्ष्य प्राप्ति हेतु समस्त परिषदीय विद्यालयों में चस्पा की गई तालिका में एक अप्रैल 2021 से बच्चों का नाम लिखना, भरना व उनकी प्रगति की प्रगति को अंकित करना सुनिश्चित करें। यदि उक्त कार्य में शिथिलता पाई जाती है तो संबंधित विकास खंड शिक्षा अधिकारी एवं ए ए आर पी उत्तरदायित्व होंगे। तो यदि संक्षिप्त रूप से यह है कि आप यहाँ पर आप यहाँ पर बच्चे का नाम लिखेंगे और यदि बच्चे नामांकित बच्चे आपके जितने इसमें 34, 35 बच्चे से ज़्यादा हैं तो आप उसके बराबर में दाईं तरफ आप इसी प्रकार की कॉलम लिख लेंगे और यदि इस प्रकार का नहीं कर सकते तो आप इस प्रकार की अन्य तालिका ले सकते हैं। और यहाँ पर उसी ता, तारीख को यहाँ पर आप अंकित करेंगे जिस तारीख में आप बच्चे को जांच कर रहे हैं। तो ये मेन चीज़ है और यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें।